हाई फ्रेंड्स इस वीडियो में हम लोग डिसकस करने बारे हैं स्पेरिकल मिरर्स को तो सबसे पहले हम डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं स्पेरिकल मिरर्स और दोज मिरर्स विच है वो कर्व रिफ्लेक्टिंग सर्फेस तो ऐसे mirror जिनकी reflecting surface curve होती है उनको हम कहते है spherical mirror means यह आपके सामने दो curve surface है अब spherical mirrors में हमारे पास दो option होते है पहला option यह है कि हम इसको अंदर से polish करें तो यह रहेगी polish surface और बाहर वाली कहलाएगी reflecting surface और दूसरा option यह है कि इसको हम बाहर से polish करें तो यह बाहर की तरफ है polish surface और अंदर की और आपकी है reflecting surface अब इन दोनों mirrors में difference है एक में reflecting surface outward है और दूसरे में reflecting surface inward है तो इन दोनों में से उसको जिसकी reflecting surface outward है हम नाम देते हैं convex mirror तो यह आपका कहलाएगा convex mirror और जिसकी reflecting surface inward है उसको हम नाम देते हैं Concave Mirror आप याद इस तरह से रख सकते हैं कि यहाँ पे Concave Cave मतलब होता है गुफा गुफा अंदर की तरफ होती है तो जैसे यह आपकी सर्फेस है तो इसमें अंदर की तरफ अगर reflecting surface यह बाहर polish कर रखा है तो गुफा अंदर की तरफ है तो Cave वैसे आप याद रखते हैं Concave और अगर अंदर polish कर रखा हो और बाहर reflecting surface हो तो फिर आपका case होगा Convex Mirror का तो Sparical Mirrors के दो टाइप्स हो गए Convex Mirror और Concave Mirror अब हम कुछ terms देखते हैं जो related है Sparical Mirrors से तो पहली term हम देख रहे हैं Center of curvature देखिए यह आपके पास Concave Mirror है और यह आपके पास Convex Mirror है अब चाहे Concave Mirror हो चाहे Convex Mirror हो दोनों ही एक Spar का Part है तो अगर इसको आप देखें तो इसका भी एक Spar कंप्लीट होगा और इसको आप देखें तो इसका भी एक Spar कंप्लीट होगा तो दोनों Concave Mirror हो चाहे Convex Mirror हो एक Spar का Part होते हैं परफेक्टली बताऊं तो कुछ इस तरह का दिखेगा तो यह आप देख सकते हैं कि दोनों Mirror Concave and Convex एक Spar का Part है उस Spar के Center को हम बोलते हैं Center of Carvature और उसको हम denote करते हैं Capital Z से बोथ Mirrors Concave and Convex means Sparical Mirrors are Part of a Spar the Center of that Spar is called as Center of Carvature तो C यहाँ पर आपका है Center of Carvature Second term हम देखते हैं कि इसका Reflecting Surface कौन सी है तो दोस्तों यह जो M से लेकर N तक की जगह है यहाँ पर M से लेकर N तक की जगह है यह MN कहलाएगा Reflecting Surface इसके पीछे वाला हिससा Polish है और सामने वाला हिससा Reflecting है यहाँ पर इधर वाला हिससा Reflecting है इधर वाला हिससा Polish है बट मिला जुला कि जो आपका MN है वो Reflecting Surface है तो MN को हम बोलेंगे Reflecting Surface और अगर आप इस Reflecting Surface का Center देखें तो इस Reflecting Surface का Center यहाँ पर है यह इस Reflecting Surface का Center है और यह इस Reflecting Surface का Center है और दोस्तों Reflecting Surface के Center को हम लोग पोल कहते हैं तो P-O-L-E pole denoted by Capital P and pole is the Center of Reflecting Surface of Spherical Mirror अब अगर pole और center of curvature को हम जॉइन करें तो एक स्टेट लाइन आएगी तो pole और center of curvature को जॉइन करने पर यह जो स्टेट लाइन आ रही है इसको बोलते है प्रिंसिपल एक्सिस तो इस प्रिंसिपल एक्सिस तो यह प्रिंसिपल एक्सिस हो गई conquest mirror की और यह प्रिंसिपल एक्सिस है Convex Mirror की तो प्रिंसिपल एक्सिस क्या होती है प्रिंसिपल एक्सिस वह स्टेट लाइन होती है जो जॉइन करती है center of curvature को और pole को तो तो the straight line passing through center of curvature in pole of the mirror is known as principal axis अब दोस्तों एक नई चीज और देखते हैं radius of curvature देखें radius of curvature का logic क्या है आप जानते हैं कि चाहिए दौनों spherical mirrors, concave या convex दौनों एक sphere का part है तो यह जिस sphere का part है उस sphere की radius को हम लोग बोलते हैं radius of curvature तो यहाँ पर आप देखें कि यह जो reflecting surface है mn इस reflecting surface का अगर हम sphere पूरा करें तो वो sphere यह बनेगा और इस sphere की radius C से लेकर P तक का distance होगी तो यह जो reflecting surface है इसका अगर sphere आप complete करें और उस sphere की radius को देखें तो वो radius कहलाएगी आपकी radius of curvature और यहाँ आप देख सकते हैं कि वो radius center of curvature C से लेकर pole P तक का distance है तो हम बोल सकते हैं कि the distance between center of curvature of spherical mirror and pole is known as radius of curvature means radius of curvature capital R will be equal to distance between pole and center of curvature तो यहाँ से लेकर यहाँ तक के distance को आप बोलेंगे capital R तो कि इस reflecting surface का यह dash dash करके जो बना रखा है यह complete sphere है और इसकी radius होगी C से लेकर P तक का distance और same in the convex mirror यहाँ पर इस MN surface का जो sphere है वो right hand side में complete हो रहा है और यह है उसका radius of curvature तो the spherical mirrors either concave or convex are part of a sphere the radius of that sphere is called as radius of curvature denoted by capital R अब next चीज़ हम define कर रहे हैं focus तो focus हो समझते हैं दिखिए अगर एक light ray principal axis के parallel incident होती है यह जो line अभी आई है यह light ray आई है यह light ray principal axis के पहल आई है तो अगर कोई light ray principal axis के पहल आती है तो उसके साथ क्या होता है यह हमको देखना है उससे पहले हमको थोड़ा पुराना revise करना होगा कि अगर आपकी एक light ray theta angle पर normal से incident होती है तो वो वापस theta angle बनाके reflect होगी तो laws of reflection हमने पढ़ रखे हैं कि माल लीजिए यह आपका plane mirror था इस point पर light ray incident रही इस point पर यह normal है तो माल लेते हैं incident यह theta angle बनाके आ रही है जिसको आपने angle I नाम दिया था और अकराकर भी वो वापस theta angle पर जाएगी जिसको आप R बोलते हैं और laws of reflection में आप जानते हैं कि I is equals to क्या होता है R होता है मतलब जितने angle पर light incident होती है उतने ही angle पर light वापस reflect होकर जाती है but important बात यह है कि ऐसा करने के लिए आपको चाहिए होता है एक normal तो कि normal से आप incident रही का angle देखने वाले है और normal से आप reflecting रही का angle देखने वाले है तो दोस्तों यहाँ पर यह जो light principle axis के पहले आई है इसका incident point यह है यह इसका incident point है यह आप बोल सकते हैं यह point of incidence है तो आपको इस point of incidence पर normal चाहिए होगा अब यहाँ पर normal कैसे बनेगा तो इस logic को समझें कि यह जो point है यह circle का circumference है क्योंकि आप जानते हैं यह point reflecting surface के उपर है concave mirror की और concave mirror एक sphere का part है एक circle का part है तो इसका मतलब यह circle के circumference पर एक point है और अगर आपको circle के circumference पर normal चाहिए तो बहुत basic logic है कि circle के circumference के किसी भी point को center से connect करने पर जो line बनती है वो line normal होती है मतलब जिसे मालीज़े यह circle आपके पास है और इस circle के इस point पर आपको normal चाहिए तो बस आपको center से उस point को connect करना है ये बन गई 90 के line आपको circumference के इस point पर normal चाहिए तो आपको इसको center से connect करना है बन गई 90 के line मतलब अगर आपको circle के किसी भी point को और कभी भी normal चाहिए तो उस point को center से connect कीजिए बिलकुल वैसे हमारे case में मुझे इस point of incidence पर normal चाहिए तो point of incidence पर normal चाहिए तो ऐसा करने के लिए मुझे उस point को इस circle के center से connect करना पड़ेगा और इस circle का center है center of curvature मतलब इस तरह से जो line बनेगी जो circumference के एक point को center से जोड़ रही है वो line कराएगी normal at the point of incidence यह बार fresh बनाए तो यह आपका कहलाएगा normal at the point of incidence बस एक logic को याद रखें कि अगर आपको circle के इसी point पर normal चाहिए तो उस point को आपको center से connect करना है circle के अब देखिए यह light एक particular angle बनाती है यह normal से मान लेते हैं वो angle i है तो उतने ही angle पर इसको वापस से टकरा के जाना है तो यह उतने ही angle पर टकरा के वापस से इस तरह से जाती है तो i angle पर आई थी r angle पर गई और हम जानते हैं reflection के law से कि i is equals to क्या है r है तो principal axis के पहले आने वाली ray एक point से पास हुई है अब अगर यह ray निचे से आती means इस तरह से आती तो अगर यह ray इस तरह से आती तो आपको इस point पर यह point of incidence है आपका इस point पर आपको normal बनाना पड़ता अब normal आप कैसे बनाएंगे normal आप ऐसे बना सकते हैं कि उस point को center of curvature से join कर दीजिए तो join करने के बाद यह जो चीज बनी है यह है normal at the point of incidence इतने angle पर आईए normal से आई अगल पर आईए normal से तो वापस भी इतने ही angle पर जाएगी तो इतना ही angle बनाते हैं यहां से पास होगी तो आई अगल पर आई थी और आई अगल पर वापस चल गई तो दौनों का आपने देखा कि आने वाली दौनों parallel rays एक ही point पर मिल रही हैं और दोस्तों उसी point को हम नाम देते हैं focus point तो principal axis के parallel आने वाली rays reflection के बाद concave mirror के एक point से पास होती है और उस point को हम नाम देते हैं focus point अब अगर आप convex mirror में चेक करें तो माल लेते हैं यह एक light ray incident होती है जो principal axis के parallel है इसके reflecting surface इस तरफ है तो incidence भी इस तरफ ही होगा अब यहाँ आपका incident point यह है और इस incident point पर आपको normal चाहिए तो इस incident point पर normal ऐसा बनेगा यह है normal at the point of incidence अगर इससे eye angle बनाते वहाई है तो इससे eye angle बनाती वही वापस जाई तो यहाँ पर यह scene रहा कि यह reflecting surface पर आई reflecting surface इस तरफ थी इसकी उस point पर आपने normal बनाया जितने angle पर normal सा आई थी उतने angle पर वापस गई है अब इसको अगर मैं पीछे extra plot करू तो यह पीछे इस point पर काट रही है तो यहाँ इस point को हम नाम देंगे focus और अगर यह light यहाँ से incident होई होती तो फिर इसको वापस है नॉर्मल चेक करना पड़ता इस point पर normal होगा इसको center of curvature से connect कर दीजिए जितने angle पर light आई है तकरा कि उतने angle पर वापस जाएगी और यह टकरा कि उतने angle पर वापस गई इसको पीछे extra plot करेंगे तो आप देखेंगे कि वापस से यह उसी point पर आपको feel होती है और इस point को हम नाम देते हैं focus तो दो बातें बहुत खास हैं जो आपको याद रखनी है मैं इस diagram को थोड़ा clearly वापस बना देता हूँ आपके लिए तो यहाँ आप देख सकते हैं कि इस concave mirror में जो light ray इस principal axis के parallel आती है और जिस point पर incidence होती है उस point पर normal बनता है उस point को center से connect करने पर साल के लिए कि center को connect करते हैं हम किसी point से तो normal बनता है नॉर्मल से जितना एंगल पर आई है आई एंगल से आई है आई एंगल पर वापस जाती है यहाँ पर i is equals to r है और इधर भी i is equals to r है तो होता यह है कि जितनी भी rays principal axis के parallel आती है वो mirror से टक्राने के बाद concave mirror से टक्राने के बाद सारी एक point पर मिलती है आप देख लिजिए यह first ray आई टक्रा के focus पर मिली second ray आई टक्रा के focus पर मिली ऐसे और भी rays जो principal axis के parallel आएंगी वो सारी काम मिलेंगी focus पर तो concave mirror के principal axis के parallel आने वाले rays जिस point पर मिलती है उस point को आप नाम देते है focus point जबकि convex में देखोगे तो जो rays principal axis के parallel आई है मान लीजिए आप पहले इस ray को consider कर लीजिए तो यह ray जितने angle पर आई अब angle के लिए चेक किया आपने वही जिस point पर incident हुई उस point को center of curvature से connect किया जो line आई वो normal है उससे जितने angle आई पर आई उतने angle आई पर वापस जा रही है और इसको R नम देना जाए तो अभी को दिक्कत नहीं को कि I is equal to R है means यहाँ पर जो ray पहल आ रही है वो इस तरह से divers हो रही है कि अगर उसको पीछे मिलाए आप देखिए यह first ray ऐसे divers होई यह second ray ऐसे divers होई पर दोनों को अगर पीछे extra plot किया आपने यहाँ पर तो वो एक point में मिलती हुए आपको feel होती है और उस point का नाम यहाँ पर है focus point तो हम यह बोल सकते हैं कि the rays which are coming parallel to principal axis after reflection from concave mirror meet at a point that point is called focus of concave mirror और convex के बारे में आप बोल सकते हैं कि the rays which are coming parallel to principal axis after reflection appear to meet at a point यह सारी rays आपको feel हो रहा है कि focus में मिल रही वास्तों में नहीं मिल रही वास्तों में वो divers हैंगे आगे जा रही है बड़ पीछे मिला रहे हैं तो कहा feel आ रहा है focus पे मिलने का feel आ रहा है called as focus point of convex mirror और दोनों को combined करके लिखना हो तो वो definition ऐसी बनेगी कि the rays which are coming parallel to principal axis of spherical mirror after reflection from the mirror it meets और appear to meets at a point called as focus of spherical mirror यहाँ पर concave में वास्तों में मिलती है focus पे और convex में मिलती भी feel होती है तो हम यह बोल सकते हैं कि concave mirror has real focus and convex mirror has virtual focus तो यह definition थी focus की और दोस्तों इस focus point का post or distance है मतलब यह वाला distance और यहाँ चेक करें तो focus का post or distance यह वाला distance इसको हम बोलते है focal length small f तो capital f है focus point और small f है focal length तो focal length capital f से लेके पी तक का distance है तो यह हमने discuss किया terms related to spherical mirrors यह focus important था क्योंकि यहाँ आपने सीखा कि spherical mirror के एक point पे normal कैसे draw करते हैं कैसे light को incident करते हैं कैसे light को reflect करते हैं और इस से पहले plane mirror था तो plane mirror में बहुत आसा नर्मल बनाना यहाँ थोड़ा सा tricky है तो इस logic को याद रखें इन terms के notes बनाएं और properly अच्छे तरीके से ray diagrams की पैट्रिस करें यह जो मैंने बनाया है यह ray diagram कहलाता है तो अच्छे से सुंदर तरीके से आप बनाएं ताकि exam में आपका presentation अच्छा हो और माक्स ब्यापकोच्छे मिले